वीडियो देखने वाले आप सभी लोगों को में नमस्कार पाकिस्तान को जर्मनी ने बहुत ही कड़ा जटका दिया है जिहां और दोसरे भाग में आएंगे कि नेपाल को इंडिया एक नया पाइपलाइन कंस्ट्रक्ट करके देगा जिहां नेपाल के लिए इंडिया एक नया पाइपलाइन बनाएगा इवेन दो नेपाल और इंडिया के रिलेशन रिसंट टाइम में अच्छे नहीं रहे हैं मैं इस दोनों भाग के बारे में मैं आपको बताऊंगा पहले मैं आता हूँ जो जर्मनी ने पाकिस्तान को तागड़ा जटका दिया है उसके बारे में आखिर हुआ क्या यह बताता हूँ पाकिस्तान ने जर्मनी को रिक्वेस्ट किया था कि वो अपना air independent propulsion system उसको दे पाकिस्तान को दे आखिर यह होता क्या है मैं यह बताता हूं और पाकिस्तान के लिए क्यों यह बहुत ही जरूरी है जिहां इसके लिए सबसे पहली बात है कि जो सम्मैरीन्स होते हैं जो conventional सम्मैरीन्स होते हैं डीजल सम्मैरीन्स होते हैं उस सम्मैरीन्स को क्या होता है कि बैटरी चार्जिंग के लिए जिहां बैटरी चार्जिंग के लिए उसको सताब सर्फेस पे आना होता है और हर एक दूसरे तीसरे दिन उनको कुछी दिनों के अंदर सर्फेस पे आना हो होता है डीप सी से जिससे एक उनके पास हानी होती है डिडेक्ट करने की चांसेज बढ़ जाती है इनमी उनको डिडेक्ट बहुत जल्दी कर सकता है उनका पॉसाड कोई भी है अमेरिका का जो भी है पॉसाड कर सकता या जो भी है ओ हंटिंग डिडेक्ट करके हंटिंग कर सकत पंडीवी को तो खत्रा बढ़ जाता है पंडूबी पे जी हां तो इसलिए सभी देश यह चाहते हैं कि उसकी पंडूबी जितना दिर पानी कर रहा सके जितना ज्यादा दिनों तक पानी समयरी सिर्ट उत्तना फाइदा है अड़ाis के लिए एक बेटर आप्शन किए एक 1000 इंजन नहीं करो तो तो यह की आप यूज करो नुकुलियर समयरी समयरीन लेकिन महीनों तक पानी मेरा सकता है और इंडिया के पास निकेलियर पावर स्मयर्ट है अभी ही हमने निकेलिर टकनोलोजी होती है पैसा ज्यादा लगता थो हम बड़ी मात्रा में Nicolas सrete कांट्री के पाकिस्तान के पास निक्लियर पावर समयरीन नहीं है जाँ डिजल पावर समयरीन है उसके पास और उचेल आरीories मेरी सब्सक्तां रखें तो इसके लिए पाकिस्तान ने क्या कि जो उसके सम्मेरिंज को बाहर आना होता है पानी के बाहर आना होता है हर एक सब्ताहों में हर एक दो दिनों के बाहर दो तिन दिनों के बाहर बैटरी चार्ज करने के लिए जो डीजल इंजन से फिर चार्ज होता है तो क्या होता है कि उसको बाहर आना पड़ता है उसको खत्म करने के लिए, उसके चांसे जो हंटिंम के बढ़ जाती खत्म करने के लिए पाकिस्तान ने जर्मनी से help मांगी, और जर्मनी के चांसलर, एंजूला मार relig कर दिया लेजेक्ट कर दिया पाकिस्तानка proposal, बोला नहीं देंगे, जिया, और फाइनली यह पाकिस्तान कर और पाकिस्तान के अक्रवाइब लेकिन इंडिया के डिया खुद बना रहा है और कहा जा रहा है और दूसरे भाग में हैं कि नेपाल को इंडिया एक नया पेट्रोलियम गैस पैट्रोलियम पाइप्लाइब देगा नेपाल का लगबग पूरा जितना भी एनर्जी प्रोड़क्ट्स हैं पेट्रोकेमिकल्स का और सारा इंडिया ही देता है इंडिया से ही एक्सपोर्ट होके जाता है बट अभी तक क्या था कि ट्रकों से जाते थे हलाकि सेप्तमबर 2019 में इंडिया ने एक पाइपलाइन से अल था दोनों नेपाल और इंडिया के बीच और इसकी एक मीटिंग हुई है तेरा अगस्त को उसमें यह सारी बाते रखी गई और फाइनली इस पे फीजिबिटी अस्टडी स्टार्ट हो गया इसका एक्स्प्लोरेशन की कहां लगेगा यह स्टार्ट हो गया है और इंडिया क जाधा रहलेवाले नहीं है और केपी ओली इसलिए इंडिया पर ज्यादा एग्रेसिव थे क्योंकि उनकी गौबर्मेंट को बचाने में चाइना ने सहयोग किया और सहयोग कर रहा था उनके इंटर्नल पॉल्टिक्स उनके इंटर्नल पार्टी में और भी प्रधानमंत्री बनना चाते थे लाइक कुस्प कमाल दाहाल पर चड़ तो वह तो एक बात थी दूसरी बात थी कि ओली इंडिया बिरोधी होके यह अपने लोगों को जताना चाते थे कि हम बहुत पावरफुल है नेसनलीजम जागाना चाते थे जिहां लेकिन उनको बाद में यह चीज़े रिलाइज हुई कि नहीं हम गलत कर रहे हैं और वहां के लोग भी दीरे-दीरे जागेंगे और जाग रहे हैं क्योंकि वह अब उनके ही जमीन को चाइना कबजा करना स्टार्ट कर दिया है तो कुछी दिनों के बाद सब लोग जान जाएगा चाइना के चरित जैसे मेमार न है और नेपाल के लोगों से रिलेशन है तो इंडिया सोचता है कि जो ओली 35 स्कॉयर किलो मिटर को हमारा डिसीप्यूट था काला पानी एरिया में ओली ने उसको 400 स्कॉयर किलो मिटर कर दिया नहीं मैं बना के एक रीजन से तीन भागों में एक भाग में था अब उसको तीन किलो मिटर की एरिया डिसीप्यूटेट था और नहीं वाले पर बात नहीं होगी और रिमेनिंग जो इच्छेत्र को अलग रख दिया जाए रिमेनिंग च्छेत्र में इंडिया कोपरेट कर रहा है क्योंकि हम अपने तरफ से भरकस कोशिस करेंगे इंडिया के पास कोई बताता हूं तरकों से हानी इसलिए होती थी कि उसमें चोरियां हो जाती थी मिलावट हो जाते थे और सबसे बड़ी बात है टांस्पोर्टेशन कोश्ट लगता था अब उससे क्या आया कि पाइपलाइन बन जाने से एक से दो रुपया घट जाएगा कोश्ट पेट्रोलिय रहा चाइना और उनके लोग भी जागेंगे आजना कल जागेंगे हाला कि तब तक को बहुत कुछ हो सकता है गमाद है वह अलग बात है जो भी अभी तक मेरे आप वीडियो देख रहे हैं उनको वीडियो देखने के लिए धन्यवार हाइवे ग्रेट डे जाए हिंद्ड